इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे fan code E C S T ten Gibraltar के दोस्तों आज के होने वाले मैच नंबर वन और दोस्तों आज के होने वाले मैच नंबर टू और साथ ही साथ दोस्तों आज के होने वाले मैच नंबर थ्री के बारे में। दोस्तों आज का जो मैच नंबर वन है वो दोस्तों SLG और दोस्तों ETR टीम के बीच खेला जाएगा और सेम टीम का दोस्तों मैच नंबर टू में भी खेला जाएगा और दोस्तों मैच नंबर थ्री में भी खेला जाएगा। बस दोस्तों तीनों मैच में टाइम का फर्क है। मैच नंबर वन दोस्तों रात के दस बजे से स्टार्ट होगा, मैच नंबर टू दोस्तों रात के बारह बजे से स्टार्ट होगा और मैच नंबर थ्री दोस्तों रात के दो बजे से स्टार्ट होगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस तीनों मैच से रिलेटेड स्मॉल लीग का फाइनल कॉम्बिनेशन प्रोवाइड कर रहा हूं। साथ ही साथ दोस्तों आपको इस वीडियो में सभी प्लेयर का स्टैट्स जानने को मिलेगा और दोस्तों स्टैट्स को ध्यान में रख के आज के मैच में आप किस तरह से स्मॉल लीग का टीम बनाओगे, साथ ही साथ दोस्तों आप ग्रैंड लीग में किस तरह से प्लेयर को रोटेट कर सकते हो, कौन से प्लेयर दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट और दोस्तों गेम चेंजर रहेंगे ग्रैंड लीग में, सभी कुछ दोस्तों आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो सभी दोस्त वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। वीडियो में दोस्तों यदि आप खुद से टीम बना रहे हो और कोई भी प्रॉब्लम होता है, कहीं भी कंफ्यूजन होता है तो नीचे दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो, ठीक ना। सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं दोस्तों SLG और दोस्तों ETR की टीम का अभी तक टूर्नामेंट में कैसा परफॉर्मेंस रहा है और दोस्तों आज के मैच में आप किस टीम को फेवर कर सकते हो और दोस्तों किस टीम के मैक्सिमम प्लेयर को अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। तो SLG की टीम ने दोस्तों अभी तक इस टूर्नामेंट में पंद्रह मैच खेला है, जिसमें दोस्तों इन्होंने सिर्फ और सिर्फ चार मैच विन किया है और दोस्तों ग्यारह मैच इन्होंने लॉस किया है। वहीं दोस्तों ETR की टीम दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक पंद्रह मैच खेली है, जिसमें दोस्तों इन्होंने दस मैच विन किया है और दोस्तों पांच मैच सिर्फ और सिर्फ लॉस किया है। तो यहाँ पे दोस्तों आप क्लियर देख सकते हो कि दोस्तों आज के मैच में आपको किस टीम को फेवर करना है और दोस्तों किस टीम के मैक्सिमम प्लेयर को अपनी टीम में ट्राई करना है। मैं दोस्तों इस मैच में ETR टीम को दोस्तों फेवर कर रहा हूँ, ठीक ना। और मेरा दोस्तों इस वीडियो में जो मैं कॉम्बिनेशन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो दोस्तों मेरा तीन और आठ का कॉम्बिनेशन है। आठ प्लेयर दोस्तों मैं रख रहा हूँ ETR के टीम की तरफ से और तीन प्लेयर दोस्तों मैं रख रहा हूँ SLG के तरफ से। राइट now दोस्तों एक चीज का ध्यान रखिएगा, जो भी मैं अभी आपको दोस्तों फाइनल कॉम्बिनेशन इस तीनों मैच से रिलेटेड प्रोवाइड कर रहा हूँ, टॉस के बाद दोस्तों यदि उस कॉम्बिनेशन में कोई प्लेयर नहीं खेलता है और साथ ही साथ दोस्तों टॉस को ध्यान में रख के मेरे को कोई भी चेंजेस करना होगा तो दोस्तों मैं आपको फिर से फाइनल और दोस्तों अपडेटेड कॉम्बिनेशन इस तीनों मैच से रिलेटेड मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना। अब बात करते हैं दोस्तों हम लोग SLG और दोस्तों ETR के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों इस मैच का कॉम्बिनेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आएगा तो दोस्तों आपको के मीरपुरी का ऑप्शन मिलेगा। मीरपुरी दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक पंद्रह मैच खेले, जिसमें आपको बैटिंग से एक सौ सैंतालीस रन स्कोर किए और वहीं दोस्तों बॉलिंग से आपको पंद्रह मैच में नौ विकेट प्रोवाइड किए और उन्नीस ओवर कंप्लीट बॉलिंग की है। और सभी मैच में दोस्तों ध्यान रखिएगा आपको दोस्तों थर्ड राउंड बैटिंग करने आ जाते हैं।
बॉलिंग का दोस्तों आपको एक चीज में ध्यान रखना है, यदि दोस्तों के स्टेगनो खेलते इस मैच में तो दोस्तों मीरपुरी बॉलिंग करेंगे, यदि दोस्तों एस्टिग्नो दोस्तों इस मैच में नहीं खेलते तो दोस्तों मीरपुरी बॉलिंग नहीं करेंगे और दोस्तों आपको विकेट कीपिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो मैं यहाँ पे दोस्तों आपको रिकमेंड करूंगा, यदि दोस्तों मीरपुरी इस मैच में बॉलिंग करेगा तो दोस्तों आपको स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई करना है। यदि दोस्तों ये विकेट कीपिंग करते तो दोस्तों आप सिर्फ और सिर्फ स्मॉल लीग में रखना, ग्रैंड लीग में दोस्तों आप इन्हें ड्रॉप करके रिस्क ले सकते हो। नीचे आइएगा तो दोस्तों बात करें स्टेगनो का कैसा परफॉर्मेंस रहा है तो आठ मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से एक सौ सात रन स्कोर किए। अच्छे दोस्तों एक हार्ड हिटर बैट्समैन है जो दोस्तों सभी मैच में ओपन बैटिंग करने आते हैं, यदि खेलते हैं तो दोस्तों आप इन्हें स्मॉल लीग में रख सकते हो। नीचे आइएगा दोस्तों तो आपको एम गोडफिलो का ऑप्शन मिलेगा। सत्तर परसेंट दोस्तों करीब जनता इन्हें टीम में रखा है, लेकिन यार मैं नहीं रखने वाला हूं। बहुत ही दोस्तों नीचे बैटिंग करने आते हैं, मेनली दोस्तों आपको विकेट कीपिंग से पॉइंट देंगे। आप इनका बैटिंग से परफॉर्मेंस देखो ना, ग्यारह मैच खेले जिसमें आपको मात्र सिक्सटी थ्री रन स्कोर किए, तो that's why दोस्तों मैं राइट now इन्हें ड्रॉप कर रहा हूं। मेरा दोस्तों जो प्रेफरेंस रहेगा वो दोस्तों फर्स्ट प्रेफरेंस मैं दोस्तों मीरपुरी को दूंगा, सेकंड प्रेफरेंस दोस्तों यदि स्टेगनो खेलते तो ये रहेंगे और यदि ये ना खेले तो सेकंड प्रेफरेंस आप गॉडफिलो के साथ जा सकते हो। अब बात करें हम लोग बैटिंग सेक्शन से, तो बैटिंग सेक्शन में एलब्रूस मस्ट इंपॉर्टेंट पिक है, जितना भी कॉम्बिनेशन बना रहे हो जरूर ट्राई करना। सभी मैच में दोस्तों आपको फर्स्ट राउंड बैटिंग भी करने आएंगे और आपको दोस्तों दो ओवर बॉलिंग भी करके देते हैं। टूर्नामेंट का परफॉर्मेंस देखें तो तेरह मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से वन सिक्सटी नाइन रन स्कोर किए और तेरह मैच में दोस्तों आपको बॉलिंग से पांच विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं और अभी तक बीस ओवर कंप्लीट बॉलिंग की है। नीचे आइएगा दोस्तों तो आपको जे फिलिकोनो का ऑप्शन मिलेगा, ओपन बैटिंग करने आएंगे दोस्तों SLG के लिए परफॉर्मेंस कैसा रहा है तो अभी तक तेरह मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से to fifty nine run score किए, that means performance अच्छा रहा है, आप स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में रख सकते हो। नीचे आइएगा दोस्तों तो आपको पी हैचमैन का ऑप्शन मिलेगा। यदि दोस्तों ETR की टीम बॉलिंग फर्स्ट करे तो दोस्तों आप ड्रॉप कर सकते हो और यदि दोस्तों ETR की टीम बैटिंग फर्स्ट करे तो दोस्तों आप स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो। बारह मैच खेले टूर्नामेंट में जिसमें आपको दोस्तों वन नाइनटी नाइन रन स्कोर किए और यदि दोस्तों ये खेलते तो ध्यान रखना आपको ओपन बैटिंग करेंगे, नहीं तो दोस्तों आपको फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आएंगे, that means हमेशा टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आते हैं। नीचे आइएगा दोस्तों तो आपको डी पावर का ऑप्शन मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग में ट्राई करना पी हैचमैन के जगह पे। और मैं क्यों बोल रहा हूँ दोस्तों ग्रैंड लीग में, क्योंकि देखो अभी तक इन्होंने तीन मैच खेला है टूर्नामेंट में जिसमें दोस्तों इन्होंने आपको चार विकेट प्रोवाइड कर दिया, लेकिन जानते हो ये जो चार विकेट है दोस्तों इन्होंने सिर्फ और सिर्फ एक ही मैच में लिया था, उससे पहले दो मैच में दोस्तों इन्होंने बॉलिंग नहीं किया था। और यदि दोस्तों ये बॉलिंग ना करे तो दोस्तों आपके लिए कुछ पॉइंट नहीं देंगे, तो ये चीज़ का दोस्तों ध्यान रखिएगा, ये दोनों को आप रोटेट कर सकते हो। फिर दोस्तों आप बैटिंग सेक्शन में नीचे आइएगा तो नीचे दोस्तों मैं आपको एक ऑप्शन प्रोवाइड करता हूँ, नाम है दोस्तों इनका एस ब्लैक। अभी तक इस टूर्नामेंट में दो मैच खेले जिसमें आपको एक विकेट प्रोवाइड किया और चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए, लेकिन दोस्तों लास्ट आप बारह मैच देख लो तो इन्होंने खेला नहीं है इस टूर्नामेंट में। मे बी दोस्तों चोट की वजह से हो सकता है, क्योंकि बॉलर बहुत ही अच्छे बॉलर है। दो मैच इन्होंने खेला था और दोनों मैच में लाइन लेंथ बहुत ही अच्छा था, स्विंग कराते हैं, पावर प्ले में बॉलिंग करते हैं। बाई चांस खेलते हुए दिख जाए तो दोस्तों आप इन्हें definitely small league mini GL में जरूर ट्राई करना। अब बात करें दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन से, तो ऑलराउंडर सेक्शन में आएगा दोस्तों आपको ए पाई का ऑप्शन मिलेगा। ए पाई दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक पंद्रह मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से दो सौ पंद्रह रन स्कोर किए और वहीं दोस्तों बॉलिंग से आपको चार विकेट प्रोवाइड किए पंद्रह मैच में और तेरह ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए। और सभी मैच में दोस्तों ओपन बैटिंग करने आते हैं, स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। आप इन्हें दोस्तों ग्रैंड लीग में बाईस कैप्टन तक भी कर सकते हो। नीचे आएगा दोस्तों आपको क्रिश्चियन का ऑप्शन मिलेगा, एक बहुत ही अच्छे दोस्तों विकेट टेकर बॉलर है। बैटिंग से आपको दोस्तों बहुत ज़्यादा स्कोर नहीं करेंगे, लेकिन या दोस्तों अभी तक इन्होंने टूर्नामेंट में देखो तो पंद्रह मैच खेला है जिसमें दोस्तों आपको ग्यारह विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं। टीम में दोस्तों आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो और सभी मैच में आपको दो ओवर बॉलिंग भी करके देंगे। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको बी जामिट का ऑप्शन मिलेगा। बी जामिट बहुत ही अच्छे ऑलराउंडर प्लेयर है, लेकिन यार इनका सिलेक्शन परसेंटेज कम क्यों है आप यही ना पूछोगे, तो रीजन बहुत सिंपल है दोस्तों, लास्ट आठ मैच से खेले नहीं है टूर्नामेंट में, that's why दोस्तों जनता इन्हें नहीं ट्राई कर रही है। लेकिन प्लेइंग इलेवन में आएंगे तो दोस्तों आप मिस मत करना, क्योंकि अभी तक सात मैच खेले टूर्नामेंट में जिसमें आपको बैटिंग से 179 रन स्कोर किए और वहीं दोस्तों आपको सात मैच में तीन विकेट बॉलिंग से भी प्रोवाइड किए और बारह ओवर कंप्लीट बॉलिंग की है। अच्छे खिलाड़ी है, ड्रॉप खेल जाए तो ड्रॉप नहीं करने का। नीचे आएगा दोस्तों आप जे बोकारी को रख सकते हो अभी वाले मैच में, बहुत ही अच्छे दोस्तों ऑलराउंडर प्लेयर है और रिसेंट मैचों में दोस्तों इनका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहा है। इस टूर्नामेंट में अभी तक आठ मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से 96 रन स्कोर किए और वहीं दोस्तों आपको बॉलिंग से आठ मैच में छह विकेट तो प्रोवाइड किए ही, साथ ही साथ पंद्रह ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए। That means सभी मैच में आपको दो ओवर बॉलिंग करके दे रहे हैं। ड्रॉप दोस्तों बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा और आप इन्हें स्मॉल लीग में कैप्टन बीसी भी कर सकते हो। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको आर हैनुक का ऑप्शन मिलेगा। परफॉर्मेंस देखें तो अभी तक इस टूर्नामेंट में कंप्लीट इन्होंने छह मैच खेला है जिसमें आपको चार विकेट प्रोवाइड किए और नौ ओवर कंप्लीट बॉलिंग की है। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एम हैनुक का ऑप्शन मिलेगा। हैनुक भी दोस्तों इस टूर्नामेंट में छह मैच खेले जिसमें दोस्तों आपको बैटिंग से 46 रन स्कोर किए और वहीं दोस्तों छह मैच में आपको बॉलिंग से तीन विकेट प्रोवाइड किए और सात ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए। और यदि दोस्तों एम हैनुक खेलता है तो आपको दोस्तों बैटिंग सेकेंड राउंड करने आते हैं। दोस्तों आप नीचे आएगा तो नीचे दोस्तों आपको एस गोंजालेस का ऑप्शन मिलेंगे। एवरेज दोस्तों प्लेयर है, ध्यान रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, आप इन्हें रोटेट कर सकते हो अपने स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में। पांच मैच खेले जिसमें आपको दोस्तों बैटिंग से सिर्फ और सिर्फ 84 रन स्कोर किए हैं। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको नीचे से दो इंपॉर्टेंट मिनी जीएल और दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए थोड़ा सा रिक्सी ऑप्शन प्रोवाइड करता हूं। फर्स्ट है दोस्तों जेरिले। जेरिले दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक दो मैच खेले जिसमें दोस्तों इन्हें विकेट तो नहीं मिला है, लेकिन आपको चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए। That mean दोनों ही मैचों में आपको दो दो ओवर बॉलिंग भी किए थे। और एक और चीज बता दूं, दोनों ही मैचों में दोस्तों आपको एक्स्ट्रा दोस्तों बॉलिंग का पॉइंट भी दिए थे। That means बहुत ज़्यादा दोस्तों रन खर्च नहीं करते हैं, माइनस में दोस्तों आपको पॉइंट प्रोवाइड नहीं करेंगे। और सेकेंड ऑप्शन है दोस्तों एस मोहम्मद। एस मोहम्मद दोस्तों एक विकेट टेकर बॉलर है। टी टेन में दोस्तों अभी तक उन्नीस मैच खेले जिसमें आपको दोस्तों पंद्रह विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं, लेकिन इनका सिलेक्शन परसेंटेज इसलिए दोस्तों कम है क्योंकि दोस्तों ये देखो तो अभी तक इस टूर्नामेंट में एक सिंगल मैच भी नहीं खेले। तो दोस्तों यदि ये दोनों में से कोई भी प्लेयर खेलते तो दोस्तों आप स्मॉल लीग में तो ना, लेकिन आप मिनी जीएल ग्रैंड लीग में जरूर रिस्क ले सकते हो। बात करें दोस्तों हम लोग बॉलिंग सेक्शन से, तो बॉलिंग सेक्शन में आएगा दोस्तों आपको एम विलियन का ऑप्शन मिलेगा। परफॉर्मेंस देखें तो अभी तक टूर्नामेंट में चौदह मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से वन नाइन रन स्कोर किए और वहीं दोस्तों चौदह मैच में आपको बॉलिंग से पांच विकेट प्रोवाइड किए और पंद्रह ओवर कंप्लीट बॉलिंग की है। देखो दोस्तों एम विल को आप वाइस कैप्टन करना चाहते हो कर सकते हो, खराब ऑप्शन नहीं है, क्योंकि देखो अब ये रिसेंट मैचों में क्या हो रहा है कि ये सभी मैच में टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी कर रहे हैं और आपको दोस्तों बॉलिंग से एटलीस्ट एक ओवर दोस्तों आपको बॉलिंग कर दे रहे हैं। तो ऐसे में दोस्तों आप इन पे रिस्क ले सकते हो कैप्टन बीसी का, और यदि आप कैप्टन बीसी नहीं कर रहे हो तो टीम में तो जरूर रखना। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एस सिंह का ऑप्शन मिलेगा। परफॉर्मेंस देखे तो अभी तक टूर्नामेंट में कंप्लीट देखो तो इन्होंने तेरह मैच खेला है जिसमें आपको आठ विकेट प्रोवाइड किए और पंद्रह ओवर दोस्तों कंप्लीट बॉलिंग की है। नीचे आएगा दोस्तों आपको एल सिम का ऑप्शन मिलेगा। सभी मैच में दोस्तों आपको दो ओवर बॉलिंग करके देने वाले बॉलर है। नौ मैच खेले जिसमें आपको पांच विकेट प्रोवाइड भी किए और दोस्तों अभी तक इन्होंने सत्रह ओवर कंप्लीट बॉलिंग भी की है। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको टर्नर का ऑप्शन मिलेगा। टर्नर दोस्तों हमेशा ही डेथ में दोस्तों बॉलिंग करने आते हैं और लास्ट दो मैच में देखो तो आपको दो विकेट प्रोवाइड भी किए और चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग भी की है। पूरा इनका टूर्नामेंट का परफॉर्मेंस देखे तो दस मैच खेले जिसमें आपको दोस्तों चार विकेट प्रोवाइड किए और दस मैच में दोस्तों आपको सत्रह ओवर कंप्लीट बॉलिंग की है। फिर दोस्तों आप नीचे आएगा बॉलिंग सेक्शन में तो दोस्तों आपको जे होरोक्स का ऑप्शन मिलेगा। होरोक्स दोस्तों ध्यान रखिएगा लास्ट चार मैच से खेल नहीं रहे, बट दोस्तों आपको प्लेइंग इलेवन में दिख जाए तो दोस्तों आप small league, grand league, mini GL सभी में आप ट्राई कर सकते हो। बहुत ही अच्छे दोस्तों डेथ बॉलर है। अभी तक इस टूर्नामेंट में चार मैच खेले जिसमें आपको दोस्तों तीन विकेट प्रोवाइड किए और चार मैच में आठ ओवर बॉलिंग की है। That mean सभी मैच में आपको दो ओवर बॉलिंग करके देंगे, तो ये प्लेयर पे जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक ना। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको आर गोंजालेस का ऑप्शन मिलेगा। परफॉर्मेंस देखे अभी तक कैसा रहा है टूर्नामेंट में तो कंप्लीट दोस्तों इन्होंने छह मैच खेला है जिसमें आपको दो विकेट प्रोवाइड किए और नौ ओवर कंप्लीट बॉलिंग की है। नीचे आएगा बॉलिंग सेक्शन में तो दोस्तों आपको बैगलीटो का ऑप्शन मिलेगा। सिलेक्शन परसेंटेज देखो कितना कम है, लेकिन दोस्तों यदि ये खेले ना तो स्मॉल लीग में नहीं रखना कोई बात नहीं है, लेकिन आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हो और स्पेशली तब करना जब दोस्तों एसएलजी की टीम बॉलिंग फर्स्ट करती है, क्योंकि दोस्तों इस बंदे ने यार परफॉर्मेंस तो ठीक ठाक किया है ना। कंप्लीट इन्होंने पांच मैच खेला है जिसमें आपको नौ ओवर बॉलिंग किया है, एक ही विकेट लिया है, लेकिन सभी मैच में आपको बॉलिंग तो करके दे रहे हैं ना, तो इस प्लेयर पे दोस्तों ध्यान रख सकते हो। सिलेक्शन परसेंटेज काफी कम है। और सेकेंड दोस्तों मेरे जो इंपॉर्टेंट प्लेयर होंगे वो होंगे दोस्तों नीचे से एम हंटर। अभी तक इस टूर्नामेंट में एक सिंगल मैच भी नहीं खेले, लेकिन बाई चांस भी आपको प्लेइंग इलेवन में दिख जाता है तो small league, grand league, mini GL जितना भी कॉम्बिनेशन बना रहे हो सभी में रख सकते हो। अभी तक टी टेन में आठ मैच खेले जिसमें आपको दोस्तों पांच विकेट प्रोवाइड भी किए और साथ ही साथ आठ मैच में आपको पंद्रह ओवर बॉलिंग भी की है। That means सभी मैच में आपको दो ओवर बॉलिंग भी कर रहे हैं, विकेट भी ले रहे हैं। इस प्लेयर को क्यों नहीं आप ट्राई कर सकते हो, खेल जाए तो ध्यान रखिएगा। बात करें दोस्तों इस मैच से रिलेटेड कैप्टन बीसी ऑप्शन, तो दोस्तों इस मैच में आपके लिए जो कैप्टन बीसी का ऑप्शन है ना तो चार बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन दोस्तों आपको के मीरपुरी का मिलेगा। यदि दोस्तों ये बॉलिंग करता है तो दोस्तों आपके लिए बहुत अच्छे ऑप्शन रहेंगे जिन्हें आज के मैच में आप वाइस कैप्टन कर सकते हो। बॉलिंग नहीं करेंगे तो ध्यान रखिएगा आपको वाइस कैप्टन नहीं करना है। फिर दोस्तों आप बैटिंग सेक्शन में आएगा तो एल ब्रोस बहुत ही अच्छे दोस्तों प्लेयर है, आपको दो ओवर बॉलिंग भी करेंगे और दोस्तों आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग भी करने आएंगे। आप इन्हें दोस्तों आज के मैच में स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में कैप्टन बीसी कर सकते हो। फिर दोस्तों आप ऑलराउंडर सेक्शन में आइएगा तो ऑलराउंडर सेक्शन में दोस्तों मेरे दो बेस्ट ऑप्शन है, ए पाई और दोस्तों नीचे से जे बोकारी, ये दोनों दोस्तों ऑलराउंडर प्लेयर है जो दोस्तों आपको बॉलिंग बैटिंग दोनों से आपको पॉइंट देंगे। डेफिनेटली दोस्तों आप इन्हें स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में कैप्टन बीसी कर सकते हो। और बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों जैसा मैंने बताया था एम विलेन पे एक जरूर कॉम्बिनेशन बनाना, मिनी जीएल हो या दोस्तों ग्रैंड लीग हो, एटलीस्ट वाइस कैप्टन करके एक कॉम्बिनेशन बना सकते हो। रिसेंट मैचों में दोस्तों इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है। राइट now दोस्तों मेरे जो कैप्टन होंगे जे बोकारी होंगे और वाइस कैप्टन दोस्तों मैं ए पाई के साथ जा रहा हूँ। और अभी के लिए दोस्तों ये टीम मेरा फाइनल टीम है दोस्तों इस मैच से रिलेटेड। आप सभी दोस्त इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लो और दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखना। टॉस के बाद दोस्तों यदि इस कॉम्बिनेशन में कोई प्लेयर नहीं खेलता और दोस्तों टॉस को ध्यान में रख के मेरे को कोई भी चेंजेस करना होता है तो मैं आपको दोस्तों फिर से इस मैच का फाइनल और दोस्तों अपडेटेड कॉम्बिनेशन अपने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.